ये कहानी है 1938 की। कैरली नाम के एक आदमी की, एक हंगेरियन आर्मी का, और वो उस कंट्री का सबसे बेस्ट पिस्टल शूटर था। जितनी भी नेशनल चैम्पियनशिप हुई थी उस कंट्री में, वो सबको जीत चुका था और सबको ऑलमोस्ट कंफर्म था कि 1940s में जो ओलंपिक होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल कैरली को ही मिलेगा। उसने सालों से ट्रेनिंग करी हुई थी अपने इस हाथ को दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैंड बनाने का, बेस्ट बनाने का, बेस्ट बनाने का, और वो कामयाब हो गया। उसने बना लिया अपने हाथ को बेस्ट शूटिंग हैंड। बस दो साल का फ़र्क था। 1938 में आर्मी का एक ट्रेनिंग कैंप चल रहा था। चूँकि वो आर्मी में था, उसका सिर्फ एक ही फोकस था कि वो जो नाइनटीन फोर्टीज़ में जो ओलंपिक होने वाले हैं उसमें वो जीत जाए। लेकिन 1938 में जो कैंप चल रहा था, जो ट्रेनिंग कैंप चल रहा था, उसमें एक एक्सीडेंट हो गया। उसके उसी हाथ में एक्सीडेंट हो गया जिससे उसे गोल्ड मेडल जीतना था, और वो हाथ चला गया। उसके पास उस समय दो रास्ते थे। पहला तो ये कि वो बाकी की पूरी ज़िंदगी रोता रहे, कहीं कोने में जाकर के छुप जाए, या दूसरा कि जो उसका सपना था, जो फोकस था, उसको पकड़ के रखे। तो उसने फोकस किया उस पर नहीं जो उसके पास नहीं था, उसने फोकस किया उस पर जो उसके पास था। और क्या था उसके पास? एक लेफ्ट हैंड, एक ऐसा हाथ जिससे वो लिख तक नहीं सकता था। एक महीने तक ट्रेनिंग चली उसकी इस हाथ की, और सही एक महीने बाद वो वापस फिर आया, अपनी ट्रेनिंग पूरी ज़बरदस्त तरीके से शुरू कर दी। एक साल तक लगातार उसने ट्रेनिंग की और 1939 में वो फिर आया, वापस लौटा अपने कंपटीशन में। चैम्पियनशिप हो रही थी वहाँ पे हंगरी में, बाकी सभी पिस्टल शूटर आए हुए थे वहाँ पे। सबने जाकर के उसे कॉन्ग्रेचुलेट किया कि यार ये देखो जज्बा, ये होता है स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहाँ आए हो हमारा हौसला बढ़ाने के लिए, हमें देखने के लिए। किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपने हाथ की ट्रेनिंग कर रहा था। फिर उसने जवाब दिया कि मैं यहाँ तुम्हारा हौसला बढ़ाने नहीं, तुमसे कम्पीट करने और तुमसे लड़ने आया हूँ, तैयार हो जाओ। कंपटीशन हुआ, बाकी जितने पिस्टल शूटर थे वो अपनी कंप्लीट कर रहे थे अपने बेस्ट हैंड से, और ये कंप्लीट कर रहा था अपने ओनली हैंड से, और कौन जीता? The man with only hand, Karoli जीत गया। लेकिन वो यहाँ नहीं रुका, क्योंकि उसका गोल क्लियर था कि मुझे अपने इस हाथ को पूरी दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैंड बनाना है। उसने अपना सारा फोकस, सारा अटेंशन डाला कहाँ पे? नाइनटीन फोर्टीज़ के ओलंपिक पे। लेकिन नाइनटीन फोर्टीज़ के ओलंपिक कैंसिल हो गए वर्ल्ड वार की वजह से। लेकिन वो नहीं रुका, उसने अपना सारा फोकस, सारा अटेंशन उठा के डाला 1944 के ओलंपिक्स पे। लेकिन 1944 के ओलंपिक्स भी कैंसिल हो गए, दोबारा से कैंसिल, वर्ल्ड वार की वजह से।
लेकिन वो तब भी नहीं रुका। उसने अपना सारा अटेंशन, सारा स्ट्रेंथ उठाकर डाला 1948 पे। 1938 में उसकी एज हो चुकी थी 28 साल और 1948 में उसकी एज हो चुकी थी 38 इयर्स। और ये जो नए नए प्लेयर्स निकल के आते हैं ना, उनसे कम्पीट करना उतना ही मुश्किल होता चला जाता है। लेकिन मुश्किल नाम का कोई शब्द ही नहीं था कैरली की डिक्शनरी में। वो वहाँ गया, बाकी के बेस्ट चैंपियनशिप से बेस्ट प्लेयर आए हुए थे और जो अपने बेस्ट हैंड से कम्पीट कर रहे थे और ये अपने ओनली हैंड से कम्पीट कर रहा था। और कौन जीता? The man with only hand. लेकिन वो तब भी नहीं रुका क्योंकि उसका फोकस क्लियर था भाई। उसने 1952 के ओलंपिक्स दोबारा कंप्लीट किए और इस बार गोल्ड मेडल कौन जीता? कैरली। और पूरी की पूरी हिस्ट्री बदल के रख दी ओलंपिक्स की। अब किसी भी लूज़र के पास चले जाओ, उसके पास लिस्ट होगी बहानों की कि मैं इस वजह से नहीं कर पाया या इस वजह से मैं अपने चीज़ों को, अपने सपनों को पूरा नहीं कर पाया। लेकिन आप दूसरी तरफ वहीं चले जाओ किसी विनर के पास, उसके पास वो हज़ार वजह होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है, और सिर्फ एक वजह होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और कर जाता है। तो जैसे आपको ये ज़िद्दी बनने का जो एक ज़िद्दी होता है ना किसी भी कामयाब इंसान के अंदर, वो ज़िद्दी बनने का सिर्फ दो रास्ता होता है। पहला तो ये, सिर्फ आपको दो बातें अपने दिमाग में रखनी पड़ती हैं, आपको दो दीवारें तोड़नी पड़ती हैं। पहली दीवार बनी है दूसरों की आवाज़ की, कि दूसरों की आवाज़ों का असर आप पे होना बंद हो जाए, और दूसरी है आपकी खुद की आवाज़ की। कई बार ऐसा होता है कि अभी हम किसी काम को करने की सोचते ही हैं, तब तक चार पांच लोग आ जाते हैं, अभी किए भी नहीं होते, बस सोचते हैं, तो कुछ लोग आ जाते हैं हमें ये कहने के लिए तू ये नहीं कर सकता।